असलाम लेंकुम दोस्तों में अमेर आप देखने यूबी टेक्चर्स वा और इस वीडियो के दरब बात करें वानों iOS 12.1 बीटा 3 के बारे में तो आसके जॉब इन्टो देस वीडियो तो iOS 12.1 बीटा 3 आचुके था बड़ा अपडेट नहीं था 286.8 MPs का था और अपडेट करने से पहले जो स्पेस थी वो थी 23.88 उसके बाद जो होगी 23.7 तो हाँ थोड़ी स्पेस यहां पर ले रहा है साथा जो बिल्ड नमबर है ना वो काफी बरा है अभी बीटा देखने को मिल सकते हैं लेकिन हम ऑफिशल अपडेट के पास पास पहुझ रहे हैं इसके साथ मैं इस वीडियो के दिए फदर बात करूंगा 12.0.1 के बारे में लेकिन अभी इस डिवाइस के पर मैं रन कर रहा हूं 12.1 बीटा 3 तो अभी इस बारे में बात करते हैं तो प्रफॉर्मस वाइस प्रफॉर्मस ब्ल्कुल वैसे यह हैं पर्फॉर्मस क्योंके इतना अधा फरक नहीं पड़ता वीटा से तो प्रफॉर्मस अभी भी वैसी रिस्ते के बीटा में ने थी और बीटा-टूबे थी 12.1 के अगर हम गीक पे स्कूर को कम्पेर्स करें तो जो बीटा 3 की स्कूर निकल गई हूँ है फंटाक्टो सिंगल गई के लिए और मल्टी कोर के लिए निकल कर встретLY सेवन हैं अटेड़ थीvens जबके सिंगल कोर के लिए बीटा 2 के ओपर 83 ती टूकी 11 पॉइंट ज्यादा थी बीटा 3 से सिंगल कोर के ओपर लेकिन मल्टिकोर के ओबार 3 लेकिन 3 पॉइंट कम थी 27 33 भीटा 3 से तो यहाँ पर मतलब भी इतना डिफरेंस नहीं है एक जिए पर जदा एक जिए पर कम है तो प्रफॉर्मेंस में इतने पॉइंट से कोई जदा में फरक जह वो देखने को नहीं मिलता तो प्रफॉर्मेंस वाइस काफी कमाल के निकल करा रही है और जो आयोस 12.1 बीटर थी इसके दर आपको बहुत से नहीं मुझी देखने को मिलेंगे और थोड़े फिचर्स देखने को मिलेंगे जब ऑफिशियल अप्डेट आएगी पब्लिक के लिए तो मैं इसके बार में फदर बात करूंगा अब बात करते हैं 12.0.1 के बारे में तो इसके बार मैं पर आपकी डिवाइस में कुछ कोई इस तरह के बग्स हैं तो सिंप्री आप अपडेट करें आपकी यह वाले बग्स फिक्स होनेंगे पहला बग्स जो है वह तो यह ना जहां पर आईफों 10S की कुछ डिवाइस हैं वह चार्ज नहीं हो पाती इमीजेटली तो उसको भी फ आईवाइस 12 के उपर तो आप अपडेट करके आईवाइस 12.0.1 के उपर आ सकते हैं तो 12.1 बीटा 3 के उपर भी आसते हैं इसमें आपको नहीं इमोजीज देखने को मिलेंगे और डिफेंट और चीज़े भी देखने को मिलेंगी तो बास यही ता इस वीडियो के अंदर ए